एक जंगल में एक सेर ने चीते से लड़ के अपनी दोस्ती तोड़ दी एक दिन सेर का सेनपती लोमडी जंगल के सबसे ज़्यादा चूरी करने वाले बंदर को पकड़ कर लाया तब सेर ने बंदर को साधा सुना दी इसको दो महने तक जेल में रखा जै उसके बाद इसको प पूछा मैं अपने दोस्त के जगह पर दो महीने तक जेल में रह सकता हूं तब सेर ने कहा हां मगर दो महीने के अंदर बंदर नहीं आया तो तुमको इसकी जगह पर साजा दे दिया जाएगा तब हीरण बोला ठीक है सरकार एसे ही दो महीने बीद गए मगर अभी तक बंदर नहीं आया था तब सेर हीरण को उचे पहाड पर ले जाकर धाका दे नहीं वाला था तभी बंदर आगया और बोला आप मेरे दोस्त को छोड़ दीजिए और मुझे धाका दे दीजिए तभी हीरण ने कहा मैं तुम्हारी जगह पर मैं आपनी जान दे दूंगा जब सेर ने इनकी दोस्ती इतनी पहरी देखी तो उसके मन में दाया गया और दोनों को छोड़ दिया और खुद भी जाकर चीते से माफी मांगा